सो नमस्कार दोस्तों, Deepak Hindi में आपका स्वागत है। ये मैं चैनल आज शुरू करने जा रहा हूँ, Deepak Hindi, अपने भाइयों से कनेक्ट करने के लिए। भाई हिंदी में मातृभाषा मेरी हिंदी है, अगर मैं हिंदी में नहीं बनाऊंगा तो कैसे बनाऊंगा। और हिंदी बोलना मेरा को गर्व भी होता है हिंदी बोलने में, अपनी मात मदर टंग बोलने में शर्म किस बात की, सीधी सी बात है। लॉर्ड कई सारे मैंने जो भारतीय लोग देखे हैं जो बाहर जो चले जाते हैं उनमें एक शर्म होती है हिंदी में बात करने की, और ये एकदम गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आ, मेरा बिजनेस जो था जब मैंने स्टार्ट किया था एज ए Dating कोच, अगर आप मुझे जानते हैं तो मैं well known international dating coach हूँ। और स्टार्टिंग में जो मैंने अपना बिजनेस शुरू किया था एज ए Dating कोच, मैंने जर्मन लैंग्वेज में किया था। मैं जर्मन लैंग्वेज काफ़ी अच्छी बोल लेता हूँ, बट फिर मैंने देखा कि अंग्रेजी लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज में रिस्पॉन्स अच्छा आ रहा था इंटरनेशनल मार्केट में, तो मैंने अंग्रेजी में शुरू किया उस टाइम पे। और 12 साल से मैं अंग्रेजी में हूँ। अंग्रेजी यूट्यूब चैनल जो है मेरा, तो उसमें मैंने काफ़ी काम किया हुआ है। अब मैंने सोचा कि अब थोड़ी एज हो रही है, अपने दोस्तों से, अपने लोगों से तो कनेक्ट करना तो ज़रूरी है, अब मातृभूमि से तो जुड़ा रहना चाहिए। तो इसलिए मैंने सोचा कि भाई आ, हिंदी में बात करेंगे, अपना खुल के बात करेंगे। तो इस चैनल पे मैं कई चीज़ें दिखाऊंगा। इस चैनल पे मैं अपनी स्ट्रगल में का भी मैं हिंदी में बताऊंगा। हिंदी में काफ़ी अच्छा मैं बोल सकता हूँ, लेकिन थोड़ी सी अपनी दिल्ली वाली हिंदी है तो वो थोड़ा अलग ही लहजा मिलेगा, क्योंकि भाई आप तो पूरे इंडिया से देख रहे हैं, पूरे भारत से देख रहे हैं, तो आप महाराष्ट्र से होंगे, साउथ से होंगे, नॉर्थ से होंगे। तो मेरी जो हिंदी है वो वो दिल्ली वाली हिंदी है, तो अपने उस स्टाइल में बोलते हैं। सो इस चैनल पे मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपसे खुल के बात करूं और कई तरह के टॉपिक में मैं बात करूंगा। मैं जो हिंदी चैनल है, जो ये जो Deepak Hindi है, इसमें सिर्फ Dating से रिलेटेड मैं बात नहीं करूंगा। मैं Dating भी करूंगा, बात करूंगा, Dating के बारे में भी बात करूंगा, और जो भारत में दिक्कतें चल रही हैं इस टाइम पे वो भी बात करूंगा, सोशल प्रॉब्लम जो चल रही हैं, अदर जो कई दिक्कतें चल रही हैं वही बात करूंगा, और यूरोप में जो चल रहा है आजकल उसको भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैं तो यूरोप में रहता हूं और मुझे यूरोप के बारे में बहुत अच्छी तरह पता है। यूरोपियन पॉलिटिक्स, ये सब चीज़ें काफ़ी अच्छी तरह मैं अवेयर हूँ, क्योंकि पॉलिटिक्स का मेरा शुरू से ही इंटरेस्ट है। इंडियन पॉलिटिक्स से भी मेरा काफ़ी इंटरेस्ट है और यूरोपियन पॉलिटिक्स से भी काफ़ी इंटरेस्ट है। तो इस तरह की बातें भी मैं करूंगा आपसे। सो आपके पास टॉपिक के आइडियाज़ हों तो उसको कमेंट में लिखिए, मैं उनको भी देखूंगा, उनको उसके ऊपर भी बात करूंगा। पॉलिटिकल इश्यूज़ पे भी मैं बात कर सकता हूँ, Dating रिलेटेड चीज़ों पे भी बात कर सकता हूँ, जो लड़कियों का बिहेवियर, फीमेल साइकोलॉजी जो होती है उसके बारे में बहुत अच्छी तरह बात कर सकता हूँ। उतना हाँ, एक चीज़ मैंने देखी है कि जो जितने भी जो इंडिया के जो Dating कोचेज़ हैं उनको कुछ पता नहीं है, कुछ पता नहीं है फीमेल साइकोलॉजी, लड़कियाँ किस तरह से सोचती हैं, क्या चलता है उनके दिमाग में, किस तरह से गेम करना चाहिए, कोई ज़्यादा उन्हें नॉलेज नहीं है। सब वही कॉपी पेस्ट करते हैं, अंग्रेजों का कॉपी पेस्ट करते हैं, कोई अपना खुद नया कंटेंट नहीं बना पाता, सब अंग्रेजों का कॉपी पेस्ट चल रहा है। जो मैंने देखा है, जो इंडियन Dating कोचेस देखे हैं, उनमें कोई ज़्यादा कोई सब्सटेंस नहीं मिलता। अच्छी मार्केटिंग है, ही ही हा हा कर दिया, वही चीज़ उसका जो और जो अंग्रेजों वाले के जो कोचेज होते हैं उन्हीं को कॉपी करके वो कर दिया। मैं पहला ऐसा इंडिया का बंदा आपको मिलूंगा जो कि अंग्रेजों को चैलेंज करता है। मैं तो कहता हूं कि भैया मेरे से बढ़िया तो पूरे वर्ल्ड में कोई नहीं है। मैं भारत से हूं और अंग्रेजों को तो मैं ओपन खुल के चैलेंज करता हूं, ठीक है ना। तो एक दम होना चाहिए और वो दम तब आता है जब आपने वर्क किया हो। तो मैंने इस Dating बिजनेस में बहुत काम किया हुआ है, इसमें बहुत ज़्यादा मैंने काम किया है। और इसमें एक चीज़ ये भी है कि देखो, अ, जैसे कि आप ये चैनल देख रहे हो और ये स्पेशली मैंने भारत के लिए बनाया है, इंडिया इंडिया के लिए बनाया है, भारत के लिए बनाया है, भारत के लोगों के लिए जो हिंदी भाषा के लोग हैं उनके लिए बनाया है। और अगर आप जैसे कि आप इंडिया से देख रहे हो, भारत से देख रहे हो और आपकी Dating लाइफ ठीक ठाक नहीं चल रही, तो आपको थोड़ा इम्प्रूव करनी है, तो जब आप जैसे कि किसी से बात करोगे, किसी लड़की से बात करोगे या कुछ जैसे कि सोशल होना शुरू करोगे, तो भारत के अंदर आपको एक अपना एनवायरनमेंट मिलेगा, समझे? जैसे कि लड़की भी भारतीय होगी, आप भी भारतीय हैं, एनवायरनमेंट लोग भी भारतीय हैं, सब कुछ अपना होगा, ठीक है ना, अपना अपनापन होगा, तो वो एक थोड़ा आसान फैमिलियरिटी हो जाती है। जब आप बाहर जब जाते हो, इंटरनेशनल लेवल पे जाते हो, जब दूसरी तरह की दूसरे जो नागरिकता, दूसरी रेस की लड़कियों से बात करते हो और उस टाइम पे जब स्ट्रगल होती है वो अलग अलग ही चीज़ होती है। उसमें जो जो स्किल होती है वो एक अलग लेवल की होती है। चलो आपने वो स्किल जो है आपने अर्जित कर ली, आपने ले ली और उसके बाद आपने चलो ठीक, आप अपनी ज़िंदगी जी रहे हो। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैं ही हूँ जो इंडिया से बाहर जाके गोरी लड़कियां पटा सकता है, बहुत सारे होंगे लोग। लेकिन उसके बाद मैंने जो नेक्स्ट स्टेप लिया था, उसके बाद मैंने जब वो स्किल को इतनी ट्रांसफरेबल, इतनी कंसिस्टेंट कि मैं कभी भी जाके मैं कर सकता था, तो मैंने वो सिखाना शुरू किया। तो मैंने जो है, अब मैं 10-11 साल हो गए हैं मुझे, 12 साल मान के चलो, मैं अब जो है इंटरनेशनल लेवल पे जैसे अमेरिका गया, अमेरिका में न्यूयॉर्क में गया, लास वेगस में गया, लंदन में गया, तो वहाँ पे गोरों को सिखाया, वहाँ पे लोकल लोगों को सिखाया, वहाँ पे आपके जो हैं लंदन में हैं, वहाँ सिखाया, लोगों को सिखाया।
यूरोप में, पूरे यूरोप में सिखाया। लोग मेरे से, जैसे मैं यूरोप में हूँ, मेरा बेस यूरोप में तो मेरा बेस है, लेकिन जो पेरेंट्स हैं वो इंडिया में हैं और इंडिया में आता रहता हूँ। और जो लोग हैं जो Dating लाइफ में सफ़र कर रहे हैं वो पूरे वर्ल्ड से आते हैं, ऑस्ट्रेलिया से आते हैं, अमेरिका से आते हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस से आते हैं यूरोप में, और वो मेरे से सीखते हैं, सक्सेसफुली वो सीखते हैं। तो वो जो स्ट्रगल, जो जर्नी है, वो भी मैं एक हिंदी में आपको बताऊंगा कि उस लेवल पे मैं किस तरह से पहुंचा। एक काफ़ी टफ जर्नी है, क्योंकि जैसे भारतीय लोगों की जो पहचान जो आउटसाइड होती है, जो अगर हम एक लेवल देखें तो आ, मैं अच्छे वाला लेवल लूँगा, तो एक जो होता है आईटी स्पेशलिस्ट टाइप होंगे, जो आईटी वाले होंगे, you know क्या बोलते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इन जर्मन वो इसे इंफॉर्मेटिक, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी होगी, इंजीनियर हो जाएंगे या फिर डॉक्टर हो जाएंगे। तो एक जो उस लेवल पे एक जो हाईली इंटेलेक्चुअल इस तरह की जो ना जो जॉब होती हैं। लेकिन कोई इस तरह का जो काम करता है आपको, जैसे कि Dating बिजनेस हो गया, इस तरह की चीज़ें हो गई, बंदी पटाना, लड़की पटाना, किस तरह से पटाते हैं, किस तरह से फीमेल साइकोलॉजी को अंडरस्टैंड करते हैं, और पटाना और उसको सिखाना, उस लेवल पे आपको कोई मिलेगा नहीं। और उस लेवल पे मैंने सफलता हासिल करी थी, क्योंकि एक टफ, एक टफ जो है, एक टफ जॉब है, और कभी भी मैं चैलेंज से डरा नहीं हूँ अपनी ज़िंदगी में। और मैंने अपनी ज़िंदगी भी बड़े रेडिकल तरीके से जी है, एक एक्सट्रीम रेडिकल तरीके से जी है। उसके बारे में बात करूंगा, क्योंकि हिंदी में मैं बहुत खुल के बात कर सकता हूं आपसे, और वो सब मैं आपसे डिस्कस करूंगा इस चैनल पे। तो आप अगर इस चैनल को देख रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, तो सब्सक्राइब करिए, लाइक कीजिए और शेयर भी करिए। अब तो भैया आपका Deepak आ चुका है हिंदी में, तो हिंदी में तो फिर मज़ा आएगा। देखिए आ चुका हूँ। तो टेक केयर और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।